Hello guys, how are you all? I hope you all are doing well. So today I'm here with the topic internal audit. Let's talk about it. अगर मैं बात करूँ Internal Audit की, तो internal audit as the word suggest internal, इसका मतलब है इनसाइड द ऑर्गेनाइजेशन। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे क्या होता है, जो ऑडिट होती है, जो ऑडिटर होता है वो कोई बाहर का इंसान नहीं होता, ये कंपनी के ही लोग होते हैं, कंपनी का ही स्टाफ होता है, कोई सिलेक्टेड स्टाफ होता है जो कि ऑडिट करता है। मतलब किसी को किसी बाहर से किसी ऑडिटर को नहीं बुलवाया जाता है कंपनी के अकाउंट्स, बुक्स ऑफ अकाउंट्स या फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करने के लिए। इसमें क्या होता है, कंपनी के लोग ही ऑडिट करते हैं, ठीक है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स को, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को। ओके, let's say कोई कंपनी है, ठीक, उसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट हो गया, बहुत सारे ऐसे करके बहुत सारे डिपार्टमेंट है, ठीक है। तो क्या है, कंपनी ने एक अकाउंटिंग डिपार्टमेंट भी सेट करके रखा है, सेटअप करके रखा है। तो वो जो अकाउंटिंग डिपार्टमेंट है जो कि कंपनी के अंदर ही है, वही क्या करता है, Internal Audit करता है, ना कि जैसे कि बाकी सारे ऑडिट में क्या होता है कि बाहर से ऑडिटर को बुलवाया जाता है कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स को चेक करने के लिए, कंपनी की प्रोग्रेस को चेक करने के लिए। पर यहाँ पे क्या होता है कि कंपनी के लोग ही ऑडिट करते हैं, ठीक है। तो क्या अब बात करते हैं कि ये जो Internal Audit है वो आखिर क्यों करवाया जाता है। पहली बात, अच्छा वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग कि ये जो Internal Audit है ये इम्पॉर्टेंट नहीं होता, ठीक है, ये कंपल्सरी नहीं होता। जैसे कि स्टैट्यूटरी ऑडिट क्या होता है कि वो लॉ ने उसको कंपल्सरी किया है कि ये ऑडिट करवाना है, पर यहाँ क्या होता है, Internal Audit जो है कंपल्सरी नहीं होता, लेकिन फिर भी जो है कंपनी करवाती है Internal Audit, ठीक है। तो क्यों करवाती है ये? बेसिकली इसलिए करवाती है कि ये जो मैनेजमेंट है, ये जो Internal Audit है वो मैनेजमेंट ही करवाते हैं, है ना। क्यों करवाते हैं वो? इसलिए करवाते हैं अपनी जो कंपनी है उसकी प्रोग्रेस को चेक करने के लिए। हमारी कंपनी सही से वर्क कर रही है, हमारी कंपनी प्रॉफिट हमारी कंपनी का प्रॉफिट हो रहा है या फिर वो लॉस फेस कर रही है, है ना। इन्हीं सारी चीज़ों को चेक करने के लिए जो मैनेजमेंट होता है कंपनी का, ठीक है, वो क्या करता है, Internal Audit करवाता है। कहने का मतलब ये है कि जो Internal Audit होता है वो कोई और नहीं बल्कि कंपनी के मैनेजमेंट मैनेजमेंट ही करवाते हैं, ठीक है। इसीलिए करवाते हैं कि वो अपनी प्रोग्रेस, अपना वर्क चेक करवा पाएँ और कंपनी किस पोजीशन पे है वो चीज़ें देख पाए। उसकी वजह से जो इम्प्रूवमेंट है, ठीक है, वो उसको एनालाइज, जो मतलब डिफ़ॉल्ट्स है उसको एनालाइज करके वो उन चीज़ों को सही कर सकते हैं, कंपनी में इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, ठीक है, जिससे कि कंपनी एफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली जो कंपनी में वर्क है वो हो सके, ठीक है। अच्छा, अब इसी तरह इसी और क्या होता है कि जो स्टैट्यूटरी बेसिकली इसी जगह जो स्टैट्यूटरी ऑडिट होता है उस केस पे क्या होता है, वो पहले तो लॉ करवा, लॉ के, लॉ ने बोला है कि उस ऑडिट को करवाना है, ठीक है, और उसमें क्या होता है, बाहर से ऑडिटर आता है, ठीक है। अच्छा, वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग, अब ये जो मैनेजमेंट होता है वो क्या करता है, Internal Audit करवाता है, ठीक है। लेकिन उसी जगह जो शेयर होल्डर्स होते हैं, ठीक, वो क्या करवाते हैं, वो स्टैट्यूटरी ऑडिट करवाते हैं, ठीक है। अब क्यों करवाते हैं भाई, इसलिए करवाते हैं कि जैसे कि मैनेजमेंट होता है वो अपने आप को चेक करने के लिए, अपने वर्क को चेक करने के लिए, खुद का वर्क कैसे चल रहा है, कंपनी कैसे चल रही है, वो इसलिए Internal Audit करवाते हैं। जबकि जो शेयर होल्डर्स होते हैं वो स्टैट्यूटरी ऑडिट करवाते हैं। वो स्टैट्यूटरी ऑडिट क्यों करवाते हैं कि मैनेजमेंट कैसे काम कर रहा है, वो मैनेजमेंट को चेक करवाने के लिए स्टैट्यूटरी ऑडिट करवाते हैं। और जबकि मैनेजमेंट क्या होता है, वो खुद को चेक करने के लिए कि भाई हमारी कंपनी में क्या चीज़ है, क्या कैसे चल रहा है, हमारी कंपनी की प्रोग्रेस क्या है, वो खुद को चेक करने के लिए Internal Audit करवाती है। जबकि जो शेयर होल्डर्स होते हैं वो स्टैट्यूटरी ऑडिट करवाते हैं। क्यों करवाते हैं? वो मैनेजमेंट को चेक करने के लिए करवाते हैं कि क्या मैनेजमेंट कोई गड़बड़ तो नहीं कर रहा है कंपनी में, कोई फ्रॉड तो नहीं कर रहा है, कुछ गलतियाँ तो नहीं कर रहा है, कोई मिस्टेक तो नहीं कर रहा है। इन चीज़ों को चेक करवाने के लिए शेयर होल्डर्स क्या करता है, स्टैट्यूटरी ऑडिट करवाता है और अपने मैनेजमेंट को चेक करवाता है कि क्या कंपनी सही से, क्या मैनेजमेंट हमारा सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है।
ओके, तो आई होप आपको ये Internal Audit का मतलब अब अच्छे से समझ में आया होगा, है ना। अच्छा, मैं इसमें एक और चीज़ समझाना चाहूँगी कि ये जो Internal Audit होता है इसमें क्या होता है कि कोई स्पेशल क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है। मतलब क्योंकि ये कंपनी के लोग ही कन-, करते हैं, कंपनी का मैनेजमेंट ही करवाता है, तो इसके लिए सीए होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। इसको कोई भी कर सकता है। जबकि जो शेयर होल्डर्स करवाते हैं, जो कि स्टैट्यूटरी ऑडिट होती है, ठीक है, बाहर से एक ऑडिटर को बुलवाते हैं तो उसका सीए होना ज़रूरी है, ठीक। सो आई होप अब आपको Internal Audit अच्छे से समझ में आया, आ गया होगा। So if you like this video, like, share and subscribe and do not forget to hit the bell icon.